हाय एवरीवन, आज के वीडियो लेक्चर में हम आगे प्रोसीड करेंगे। पिछले वाले वीडियो लेक्चर में हमने बात की थी कि कोई सेट क्लोज्ड कब होता है, ओके, उसकी डेफिनेशन देखी थी। तो उसकी दो डेफिनेशन थी, एक ये कि कोई set which is subset of metric space X T, okay, तो वो जो सबसेट है वो क्लोज्ड कब होगा, जब उसका Complement ओपन होगा या फिर वो अपने सारे limit points को कंटेन करेगा। ओके, ये दो डेफिनेशंस थी, हमने एग्जाम्पल्स भी देखे थे। तो आज के वीडियो लेक्चर में उन दो डेफिनेशन को हम प्रूव करेंगे और इसका प्रूफ बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि दो डेफिनेशन हैं और पहली वाली डेफिनेशन को मैं दूसरी वाली डेफिनेशन की मदद से प्रूव करूंगी और जो दूसरी वाली डेफिनेशन है उसको पहली वाली से। ओके, सो सबसे पहले हम फर्स्ट डेफिनेशन को प्रूव करते हैं कि F is closed if and only if F C is open. ठीक है, अगर मैं यहाँ पे डायरेक्टली डेफिनेशन लगाऊं कि हाँ F close है तो इसका मतलब ये है कि एफ सी ओपन है, ठीक है, बाय डेफिनेशन। तो हम डेफिनेशन को प्रूव कर रहे हैं तो डेफिनेशन को यूज करके कैसे उस theorem को प्रूव कर लें, राइट। इसलिए हम ये वाले डेफिनेशन यहाँ पे यूज नहीं करेंगे, हम इसको प्रूव करेंगे किसकी मदद से, सेकेंड वाले डेफिनेशन से। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। पहला मुझे क्या करना है कि F क्लोज्ड है और मुझे ये शो करना है कि एफ सी ओपन है। सो F is closed और मुझे शो क्या करना है कि F complement is open. Okay, F complement मतलब क्या, F complement मतलब उस यूनिवर्सल सेट में से मैंने F को हटा दिया तो जो बचेगा वो F complement होगा। ठीक है, अब देखिए F is closed, इसका क्या मतलब होगा कि it contains all its limit point. Okay, तो मैंने यहाँ पे सेकेंड वाली डेफिनेशन यूज कर दी to prove first definition. Okay, so ये चीज आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी होगी। तो F closed है, इसका मतलब ये है कि बाय सेकेंड डेफिनेशन ये अपने सारे limit points को कंटेन करती है। ओके, अब मुझे ये शो करना है कि F is open. ठीक है, तो sorry F complement is open. So F complement is open, तो F complement के दो पॉसिबिलिटीज हैं। नंबर वन कि हो सकता है F complement जो है वो एम्प्टी हो, नंबर टू हो सकता है कि वो नॉन एम्प्टी हो। ठीक है, और आपको पता है कि जो एम्प्टी सेट है वो हमेशा क्या होता है, ओपन होता है। तो ये एक ट्रिवियल कंडीशन है कि अगर एफ सी एम्प्टी सेट है तो वो हमेशा ओपन होगा। तो बात करते हैं नॉन एम्प्टी सेट की। So let F C is non empty, यानी कि मैंने सेकेंड वाली कंडीशन को प्रूव करना है तो एफ सी क्या ले लिया, नॉन एम्प्टी ले लिया। अगर एफ सी नॉन एम्प्टी है तो इसका मतलब ये है कि कोई एक एलिमेंट इसके अंदर ज़रूर एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। So x belongs to F C, कोई एक एलिमेंट तो ज़रूर इसके अंदर होगा। देखिए अगर x जो है वो f complement में जा रहा है, इसका मतलब ये है कि x जो है वो f में नहीं है, ठीक है, क्योंकि Complement में वही एलिमेंट जाएंगे जो उस सेट में नहीं होंगे, right. So x belongs to F C, this implies कि x is not a member of F, ठीक है। अब देखिए x जो है वो f में बिलोंग नहीं करता, देखिए x does not belong to F, इसका मतलब क्या हुआ, this implies कि x is not limit point of, limit point of F। ऐसा क्यों कहा मैंने, क्योंकि अभी फर्स्ट स्टेटमेंट में मैंने ये चीज़ कही है कि अगर F, um, F closed है, ठीक है, इसका मतलब ये है कि अपने सारे limit points को कंटेन करता है, तो F के अंदर जितने भी पॉइंट्स हैं वो सारे उसके limit points हैं, ठीक है। और यहाँ पे हमने एक ऐसा point ले लिया जो F के अंदर नहीं है, और F के अंदर कौन नहीं होगा, जो उसका limit points नहीं होगा, ठीक है। तो F के अंदर क्योंकि सारे उसके limit points हैं और X जो है F के अंदर नहीं है, इसका मतलब वो उसका limit points नहीं है, क्योंकि अगर उसके अंदर होता तो उसका limit points होता, ठीक है। So x does not belong to F, this implies x is not limit point of F, ठीक है। अगर x जो है वो f का limit points नहीं है तो बाय डेफिनेशन कोई चीज, कोई एलिमेंट जो है किसी सबसेट का limit points कब नहीं होता, अगर उस x के ऊपर एक open sphere ऐसा हो जिसका इंटरसेक्शन f के साथ, और इसमें से मैं उस x को हटा दूं तो ये कितना आए, ये आए एम्प्टी, ठीक है। क्या डेफिनेशन होती है limit points की, क्या डेफिनेशन होती है कि for all r greater than zero उस x के ऊपर एक ऐसा open sphere इंटरसेक्शन जिस सेट की हम बात कर रहे हैं माइनस उस सेट में से उस x को हटा दीजिए तो वो नॉन एम्प्टी आना चाहिए, तब हम कहते हैं कि वो जो x है उस f का क्या है, limit points है। लेकिन यहाँ पे x f का limit points नहीं है तो ये जो कंडीशन है वो कितनी आएगी, एम्प्टी आएगी। लेकिन x तो वैसे ही इसमें नहीं है, ठीक है, ये पार्ट तो वैसे ही f में नहीं है, तो इन दोनों के इंटरसेक्शन में भी नहीं होगा, तो इसको मैं हटा भी दूं और रखूं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि x खुद f में नहीं है, ठीक है। तो इसका यही मतलब है कि S R X intersection F कितना है, ये एम्प्टी है, ठीक है। देखिए जो x है वो f में नहीं है, S R x में तो है लेकिन f में नहीं है, और इंटरसेक्शन में वही point जाता है दोनों में, जो दोनों में कॉमन हो, ठीक है। तो इसमें बाकी हो ना हो लेकिन इसमें जो है x नहीं है, ठीक है। तो अगर मैं उसमें से x हटा भी दूं, मतलब अगर यहाँ पे माइनस एक्स करूं भी और ना भी करूं तो सेम आंसर आने वाला है एम्प्टी, ठीक है, तो S R X intersection F कितना आ गया, एम्प्टी आ गया। ठीक है, मैंने एक्स को हटा दिया क्योंकि वो एफ में खुद नहीं है। तो S R X intersection F is empty. ठीक है, तो इसका क्या मतलब हुआ कि एस आर एक्स और एफ के बीच में कोई भी पॉइंट कॉमन नहीं है, तो इन दोनों के इंटरसेक्शन में कुछ भी कॉमन नहीं आया। देखिए इंटरसेक्शन में कॉमन कब आता है, जब वो दो सेट एक दूसरे के सबसेट हो। मान लीजिए ये ए है और ये बी है, तो इन दोनों के इंटरसेक्शन में कुछ कॉमन कब आएगा, मान लीजिए जब ए बी का सबसेट हो या फिर बी जो है ए का सबसेट हो। लेकिन यहाँ पे हम कंसिडर कर रहे हैं कि बी एक बड़ा सेट है। ठीक है, तो ऑब्वियसली इस कंडीशन से ये चीज समझ में आती है कि ये जो एस आर एक्स है ये एफ का सबसेट नहीं है। ठीक है, क्योंकि अगर सबसेट होता तो कुछ कॉमन एलिमेंट जरूर होते हैं इस एफ के साथ, इस आर एक्स के। ठीक है, तो क्योंकि कोई कॉमन एलिमेंट नहीं है, इसका मतलब ये है कि एस आर एक्स जो है वो एफ का सबसेट नहीं है। तो अगर एस आर एक्स एफ का सबसेट नहीं है तो वो किसका सबसेट होगा, वो एस आर एक्स जो है वो एफ कॉम्प्लीमेंट का सबसेट होगा। देखिए एस आर एक्स जो भी सेट है वो एक open sphere है, ऑब्वियसली वो एक्स के अंदर ही है, हम एक्स के बाहर नहीं जा रहे। ठीक है, तो एस आर एक्स जो है वो एक्स के अंदर ही है, और यहाँ से हमने देखा कि एस आर एक्स जो है वो एफ के अंदर नहीं जाता, तो बचा क्या इस एक्स में, अब बचा क्या, इट इज एफ Complement. ठीक है, क्योंकि एक्स जो है एक एफ से बना हुआ है और एक एफ Complement से बना है, तो एस आर एक्स एफ में नहीं गया, तो इसका मतलब ये है कि एस आर एक्स जो है वो एफ Complement में गया। ठीक है, अब ध्यान दीजिए कि एस आर एक्स जो है it is subset of F C, okay, F complement. और एक्स लिया कहाँ से था हमने, एक्स हमने लिया था एफ Complement से, ओके, बट एक्स मैंने लिया कहाँ से था, एफ Complement से लिया था, और मैंने यहाँ पे ये इम्प्लाई करके क्या दिखा दिया, ये इम्प्लाई करके दिखा दिया कि एस आर एक्स जो है वो सबसेट है एफ सी का, यानी कि इस एक्स के ऊपर open sphere एफ सी में कंटेन्ड है। और ये किस चीज़ की कंडीशन है, ये ये है नेबरहुड ऑफ अ point की कंडीशन, या फिर आप कह सकते हो open set की कंडीशन। यहाँ पे एक्स मैंने कोई भी एक आर्बिटरी point दिया था, ये कोई भी आर्बिटरी point है, ठीक है, और वो मैंने दिखा दिया कि इसके ऊपर open sphere एफ सी में कंटेंट है, तो यानी कि एफ सी जो है इस एक्स का नेबरहुड है, और क्योंकि ये आर्बिट्ररी पॉइंट है तो एफ सी के अंदर आप कोई भी पॉइंट लीजिए, एफ सी जो है उन तमाम पॉइंट्स का क्या है, नेबरहुड है। दिस इम्प्लाइज कि एफ सी इज ओपन।
ठीक है, और यही चीज़ हमको प्रूव करनी थी कि अगर एफ क्लोज्ड है तो एफ सी क्या होगा, ओपन होगा। ठीक है, सो फर्स्ट पार्ट समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हम करेंगे कॉन्वर्स, इसको हम करेंगे बाय कॉन्ट्राडिक्शन। ओके, अब क्या लेके चलना है कि एफ सी ओपन है और ये शो करना है कि एफ क्लोज्ड है। So F C is open to show F is closed. अब देखते हैं इसको किस तरह से हम प्रूव करते हैं। ओके, अब मुझे एफ को क्लोज्ड दिखाना है। ठीक है, तो फिर से वही बात कहूंगी कि बाय डेफिनेशन आप ये नहीं कह सकते कि अगर एफ सी ओपन है तो एफ क्लोज्ड है, मुझे दूसरी डेफिनेशन की मदद लेनी पड़ेगी। एफ सी ओपन है, अब मुझे ये शो करना है कि एफ क्लोज्ड है, दैट इज टू प्रूव। इसका क्या मतलब है कि मुझे क्या शो करना है कि F contains all its limit point. ठीक है, अब इसको हम शो करेंगे बाय कॉन्ट्राडिक्शन मेथड। तो हाँ, so it contains all it limit point. ठीक है, तो मैं एक limit points लेती हूँ एफ का। ठीक है, एक्स जो है मैंने क्या ले लिया, limit points ऑफ एफ, और इस तरह से लिया है कि वो एफ में कंटेन नहीं है। ठीक है, मैं उल्टा लेके चल रही हूँ क्योंकि देखिए अगर एफ को क्लोज होना है तो वो अपने सारे limit points को कंटेन करेगा, लेकिन मैंने एक ऐसा पॉइंट ले लिया जो इसका limit points है लेकिन वो एफ में कंटेंट नहीं है। So let x be a limit point of f but it is not contained in f. Okay, so ये चीज़ देखते हैं कि यहाँ से क्या कॉन्ट्राडिक्शन निकल के आती है। अब देखिए x जो है वो f में नहीं है, दिस इम्प्लाइज कि x कहाँ जाएगा, Complement में जाएगा। ठीक है, अब Complement क्या है, F C is open, F C open है और x जो है एफ सी का एलिमेंट है। इसका मतलब ये है कि एफ सी ओपन है इसीलिए x के ऊपर एक open sphere होगा जो एफ सी में कंटेन्ड होगा। ठीक है, इसका मतलब ये है कि S R X is subset of F C. ठीक है, अब आपको एक प्रॉपर्टी ध्यान में रखनी होगी कि अगर ए सबसेट है बी का तो A intersection C is subset of B intersection C. बहुत सिंपल सी बात है, अगर ए बी का सबसेट है और इन दोनों में मैं इंटरसेक्शन लेती हूँ किसी तीसरे सेट सी के साथ, ठीक है, तो मान लीजिए ए और सी का जो इंटरसेक्शन आया है वो है एक्स। ए और सी का इंटरसेक्शन मतलब क्या, जो ए में भी है और सी में भी है, और बी और सी का जो इंटरसेक्शन आया है वो मान लीजिए कुछ वाई वगैरह आया है।
तो यहाँ पर ए इंटरसेक्शन सी में जो एलिमेंट आएंगे वो बी इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन सी से कुछ अलग नहीं आएंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि ए खुद जो है बी का सबसेट है, ए के अंदर जो एलिमेंट है वो बी के अंदर भी है, ठीक है। तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी है कुछ नए एलिमेंट आने की, लेकिन यहाँ पे नहीं है। ओके, सो ये प्रॉपर्टी आपको छोटी सी ध्यान में रखनी होगी कि A intersection C subset of B intersection C when A is subset of B, ठीक है। तो यहाँ पे ये ए है, ये बी है, तो मैं दोनों तरफ इंटरसेक्शन लेती हूँ एफ का, तो एस आर एक्स का intersection with F is subset of F C का इंटरसेक्शन विथ एफ, ठीक है। बट एफ सी का इंटरसेक्शन विथ एफ कितना होता है? इट इज एम्प्टी, दोनों एकदम कॉम्प्लीमेंट है, ये इसका कॉम्प्लीमेंट है, इस दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि S R X intersection F कितना आ गया, इज सबसेट ऑफ एम्प्टी। अब कोई भी एम्प्टी का सबसेट नहीं हो सकता सिवाय कौन, एम्प्टी के, ठीक है। तो this is only possible when ये S R X intersection F क्या है, खुद एम्प्टी है, ठीक है। अब एक चीज देखिए, S R X intersection F कितना आ गया, एम्प्टी आ गया। और ये भी ध्यान में रखिए कि एक्स जो है वो एफ में बिलोंग नहीं कर रहा है, हम जिस तरह से लेके चल रहे हैं, ठीक है। So S R X intersection F में से अगर मैं एक्स हटा भी दूं तो भी एम्प्टी ही आएगा, ठीक है, क्योंकि एफ में एक्स नहीं है तो इन दोनों के उसमें, इन दोनों के इंटरसेक्शन में एक्स भी नहीं है, ठीक है। अगर इन दोनों के इंटरसेक्शन में एक्स नहीं है, उसको हटाने पर भी वो एम्प्टी आएगा, ठीक है। तो इसको रखूं ना रखूं सेम बात है। तो S R X intersection F minus X is what, empty, ठीक है। हटाने पर भी वो एम्प्टी आएगा क्योंकि वो खुद उसमें है नहीं, तो आप हटाओगे क्या, लेकिन मैं इसको लिखना चाहती हूँ, ये लिखना चाहती हूँ क्योंकि ये limit points की डेफिनेशन बन जाएगी, ठीक है। और यहाँ से क्या दिख रहा है कि x is not limit point of F, okay. So x यहाँ पे limit points नहीं है एफ का क्योंकि वो इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, क्योंकि limit points होने के लिए यहाँ पे नॉन एम्प्टी आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे एम्प्टी आ रहा है। So x is not limit point of F, ठीक है। और हम लेके क्या चले थे कि x is limit point of F, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो हमने जो कंसिडर किया है कि x does not belong to F, ये गलत स्टेटमेंट है और इसीलिए दिस इज कॉन्ट्राडिक्शन, Okay, तो ये कॉन्ट्राडिक्शन आ गई, तो इसका मतलब क्या है कि हमने जो कंसिडर किया था वो गलत है। ओके, सो दिस इम्प्लाइज कि x बिलोंग्स टू f, ठीक है, और x क्या था, limit points था, और x जो है f में बिलोंग करता है। इसका मतलब ये है कि सारे जो limit points हैं, क्योंकि x आर्बिटरी था, ठीक है, तो सारे जो limit points हैं f के वो f में बिलोंग करता है, और इसका मतलब ये है कि f क्या है, क्लोज्ड है, क्योंकि जो अपने सारे limit points को कंटेन करे वो क्या हो जाएगा, क्लोज्ड हो जाएगा। So this implies f is closed, this implies f is closed. ठीक है, अब हम जो है सेकेंड स्टेटमेंट को प्रूव करेंगे। ओके, पूरा प्रूफ नहीं करेंगे क्योंकि आप देखोगे कि यही प्रूफ इसका भी आता है। वो कैसे, देखिए सेकेंड स्टेटमेंट क्या कहती है कि f is close if it contains all its limit point. Okay, so first term में मुझे क्या करना पड़ेगा, f को क्लोज लेके चलना पड़ेगा, f is closed, और टू शो क्या करना होगा कि it contains all its limit point. ठीक है, अब मैंने कहा था कि पहली वाली डेफिनेशन को प्रूव करने के लिए हमने सेकेंड वाले डेफिनेशन का यूज़ किया, और अब मैं सेकेंड वाले डेफिनेशन को प्रूव करने जा रही हूँ, उसके लिए मुझे पहली डेफिनेशन का यूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, तो f is closed, इसका क्या मतलब होता है कि f complement is open. इसकी मदद से मुझे ये चीज़ प्रूव करनी है। ठीक है, so f is closed, it implies कि एफ सी इज ओपन, और मुझे ये शो करना है कि it contains all its limit point. अगर आप इस स्टेटमेंट को देखो और इस वाले प्रूफ को देखो तो ये सेम है। ठीक है, देखिए क्या है ये, एफ सी ओपन है, ये दिया गया है। ओके, अब मुझे एफ इज क्लोज्ड ये चीज़ पता है। ठीक है, अब इसको हटा देती हूँ मैं। मेरे पास गिवन क्या है वो देखिए, एफ सी इज ओपन, यहाँ पे भी एफ सी इज ओपन, ये गिवन है। अब मुझे ये शो करना है कि F contains all its limit point, यहाँ पे भी मुझे क्या करना है कि, अ, F contains its all limit point. ठीक है, तो इसका जो प्रूफ आएगा वो यही आएगा। ठीक है, तो फर्स्ट theorem का जो सेकेंड पार्ट था वो सेकेंड theorem का फर्स्ट पार्ट बन जाएगा। ठीक है, तो इसका जो प्रूफ है जो हमने यहाँ पे किया है पूरा वो यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए सेकेंड क्या करना है, अब देखिए इसका कॉन्वर्स कैसा होगा कि f जो है अपने सारे limit points को कंटेन करता है और मुझे ये शो करना होगा कि f क्लोज्ड है। ठीक है, so f contains its all limit point, f is closed, to show f is closed, ठीक है, that is to show क्या कि एफ सी इज ओपन, ठीक है। अगर, क्योंकि फिर से वही बात कहूँगी कि अगर आप बाय डेफिनेशन कहते हो कि कोई सबसेट अपने, अ, सारे limit points को कंटेन करता है तो वो क्लोज हो जाता है, ठीक है ना। तो ऐसे स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं कर सकते, इसलिए क्या करना है कि एफ जो है अपने सारे limit points को कंटेन करता है और हमें एफ को क्लोज शो करना है, मतलब उसके Complement को ओपन दिखाना है। तो फिर से यहाँ पे मैंने सेकेंड डेफिनेशन का यूज़ किया, ठीक है। और आप इसका प्रूफ जो है पहले वाले पार्ट की तरह कर सकते हो। यहाँ पे क्या है, it contains all its limit point to show F C is open. यहाँ पे भी वही है, F contains all its limit point to show F C is open, ठीक है। तो बस डेफिनेशन ट्विस्ट हो जाएँगी, यहाँ पे एफ क्लोज्ड दिखाना है और यहाँ पे एफ क्लोज लिया गया है, ठीक है, लेकिन प्रूफ सेम है, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो इन दोनों का प्रूफ कहने का ये मतलब था, इन दोनों डेफिनेशन का प्रूफ सेम है। जो यहाँ के फर्स्ट पार्ट में आता है वो सेकेंड theorem के सेकेंड पार्ट में आएगा एंड वाइस वर्सा, ठीक है। सो ये था, um, a theorem on F, okay. F अगर क्लोज्ड है तो उसका एफ सी ओपन होगा और वो अपने सारे limit points को कंटेन करेगा, ठीक है। और भी थियरम्स देखेंगे अगले वाले वीडियो में।